यस, सभी लोग तैयार? थ्री टू वन स्टार्ट। वर्तमान में महिला समाज को भूमि या संपत्ति संबंधी अधिकार से वंचित रखना वास्तव में उस आधी आबादी अथवा आधी दुनिया की अवमानना है जो एक माँ, बहन और पत्नी अथवा महिला किसान के रूप में दो गज जमीन और मुट्ठी भर संपत्ति की वाजिब हकदार है। विराम। भारत में महिलाओं के भूमि तथा संपत्ति पर अधिकार केवल वैधानिक अवमानना के उलझे सवाल भर नहीं है, बल्कि उसका मूल उस सामाजिक जड़ता में है जिसे आज आधुनिक भारत में नैतिकता के आधार पर चुनौती दिया जाना चाहिए। विराम। भारत विश्व के उन चुनिंदा देशों में से है जहां संवैधानिक प्रतिबद्धता और वैधानिक प्रावधानों के बावजूद महिलाओं की आधी आबादी आज भी धरातल पर अपनी जड़ों की सतत तलाश में है। विराम पैरा। 11 अगस्त 2020 को सर्वोच्च न्यायालय ने पैतृक संपत्ति में महिलाओं को अधिकार से संबंधित हिंदू उत्तराधिकार विदिन ब्रैकेट संशोधन अधिनियम 2005 की पुनर्व्याख्या करते हुए एक बार फिर समाज के उस जनमानस में चेतना लाने का प्रयास किया है जो ऐतिहासिक कानून के बाद भी जड़हीन हो चुके सामाजिक मान्यताओं के मुगालते में जी रहा है। विराम। सर्वोच्च न्यायालय ने अपने हालिया निर्णय में पुरुष उत्तराधिकारियों के समान हिंदू महिलाओं के पैतृक संपत्ति में उत्तराधिकार और सहदायिक अधिकार का विस्तार किया है। विराम। यह निर्णय हिंदू उत्तराधिकार विदिन ब्रैकेट संशोधन अधिनियम 2005 से संबंधित है। विराम पैरा। सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के अनुसार एक हिंदू महिला को पैतृक संपत्ति में संयुक्त उत्तराधिकारी होने का अधिकार जन्म से प्राप्त है। यह इस बात पर निर्भर करता है कि उसका पिता जीवित है या नहीं। विराम। सुप्रीम कोर्ट ने अपने निर्णय में हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम में वर्ष 2005 में किए गए संशोधनों का विस्तार किया है। विराम।
इन संशोधनों के माध्यम से बेटियों को संपत्ति में समान अधिकार देकर हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956 की धारा 6 में निहित भेदभाव को दूर किया गया था। विराम। यह निर्णय संयुक्त हिंदू परिवारों के साथ बौद्ध, सिख, जैन, आर्य समाज और ब्रह्म समाज से संबंधित समुदायों पर भी लागू होगा। विराम। सर्वोच्च न्यायालय ने सभी उन न्यायालयों को छह माह के भीतर इस मामले से जुड़े मामलों को निपटाने का भी निर्देश दिया। विराम पैरा। हिंदू कानून की मिताक्षरा धारा को हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956 के रूप में संहिताबद्ध किया गया। विराम। संपत्ति के वारिस एवं उत्तराधिकार को इसी अधिनियम के तहत प्रबंधित किया गया, जिसने कानूनी उत्तराधिकारी के रूप में केवल पुरुषों को मान्यता दी। विराम। यह उन सभी पर लागू होता है जो धर्म से मुस्लिम, ईसाई, पारसी या यहूदी नहीं है। विराम। बौद्ध, सिख, जैन, आर्य समाज और ब्रह्म समाज के अनुयायियों को भी इस कानून के तहत हिंदू माना गया। विराम। एक अविभाजित हिंदू परिवार में कई पीढ़ियों के संयुक्त रूप से कई कानूनी उत्तराधिकारी मौजूद हो सकते हैं। विराम। कानूनी उत्तराधिकारी परिवार की संपत्ति की संयुक्त रूप से देखरेख करते हैं। विराम पैरा। 1956 के अधिनियम को सितंबर 2005 में संशोधित किया गया और वर्ष 2005 से संपत्ति विभाजन के मामले में महिलाओं को सहदायक के रूप में मान्यता दी गई। विराम। अधिनियम की धारा 6 में संशोधन करते हुए एक सहदायक पुत्री को भी जन्म से ही पुत्र के समान सहदायक माना गया। विराम। इस संशोधन के तहत पुत्री को भी पुत्र के समान अधिकार और देनदारियां दी गई हैं। विराम। यह कानून पैतृक संपत्ति और व्यक्तिगत संपत्ति में उत्तराधिकार के नियम को लागू करता है, जहां उत्तराधिकार को कानून के अनुसार लागू किया जाता है, न कि एक इच्छा पत्र के माध्यम से। विराम।
विधि आयोग की एक सौ चौहत्तरवीं रिपोर्ट में हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम में सुधार की सिफारिश की गई थी। विराम। वर्ष 2005 के संशोधन से पहले आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र और तमिलनाडु ने कानून में यह बदलाव कर दिया था। विराम। केरल ने वर्ष 1975 में ही हिंदू संयुक्त परिवार प्रणाली को समाप्त कर दिया था। विराम। पैरा। हिंदू उत्तराधिकार विदिन ब्रैकेट संशोधन अधिनियम 2005 के अंतर्गत महिलाओं को समान अधिकार दिए गए थे। विराम। फिर भी कई मामलों में यह प्रश्न उठा कि क्या कानून भूतलक्षी रूप से लागू होता है। विराम। प्रश्न यह था कि क्या महिलाओं के अधिकार पिता की जीवित स्थिति पर निर्भर करते थे जिनके माध्यम से उन्हें विरासत में मिलेगी। विराम। पूर्व में सर्वोच्च न्यायालय की विभिन्न पीठों ने इस मुद्दे पर परस्पर विरोधी विचार रखे थे जिनमें स्पष्टता का अभाव था। विराम। परिणामस्वरूप विधि विशेषज्ञों द्वारा अतार्किक तर्क प्रस्तुत किए जा रहे थे। विराम। वर्ष 2015 में प्रकाश बनाम फूलवती वाद में दो न्यायाधीशों की पीठ ने स्पष्ट रूप से कहा कि यदि पिता की मौत 9 सितंबर 2005 को हिंदू उत्तराधिकार विदिन ब्रैकेट संशोधन अधिनियम के पारित होने के पहले हो गई है तो बेटी को पिता की संपत्ति में कोई अधिकार नहीं मिलेगा। विराम। परंतु इसके बाद वर्ष 2018 में दो न्यायाधीशों की पीठ ने अपने निर्णय में कहा कि भले ही पिता की मौत अधिनियम लागू होने के बाद हो, तब भी बेटी को पिता की संपत्ति में बराबर का अधिकार मिलना चाहिए। विराम। ऐसे में अभी तक इस प्रावधान को लेकर एक भ्रम की स्थिति बनी हुई थी, जो कि सर्वोच्च न्यायालय की तीन सदस्यीय पीठ के निर्णय के बाद समाप्त होती दिख रही है। विराम। पैरा।
सर्वोच्च न्यायालय ने मिताक्षरा विधि का अध्ययन कर यह पाया कि एक पिता के संपूर्ण जीवनकाल के दौरान परिवार के सभी सदस्य को सहदायक का अधिकार प्राप्त होता है विराम। सर्वोच्च न्यायालय ने अधिनियम की धारा छः में संशोधन करते हुए पिता की पुत्री को भी जन्म से ही पुत्र के समान उत्तराधिकारी माना गया है विराम। सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि वर्ष 2005 के संशोधन ने एक ऐसे अधिकार को मान्यता दी जो वास्तव में बेटी द्वारा जन्म के समय अर्जित किया गया था विराम। सर्वोच्च न्यायालय ने स्पष्ट कर दिया है कि अब पुत्री को वही उत्तराधिकारिता हासिल होगी जितनी उसे उस स्थिति में होती अगर वह एक पुत्र के रूप में जन्म लेती विराम। अर्थात पुत्र और पुत्री को पिता की संपत्ति में बराबर का उत्तराधिकार मिलेगा, चाहे उसके पिता की मृत्यु कभी भी हुई हो विराम। पैरा। बेटियां तो माँ बाप की रखवाली होती हैं विराम। भारत जैसे देश में लोकतंत्र की बुनियादी इकाई परिवार है और होनी भी चाहिए विराम। महिलाओं की संपत्ति, भूमि और समानता के अधिकारों की मान्यता और उससे उपजे प्रश्नों का प्रथम समाधान वास्तव में परिवार के बुनियादी और सबसे व्यावहारिक इकाई में ही संभव है विराम। न्यायालय महिलाओं के अधिकारों के लिए नियम और अधिनियम तो बना और बता सकता है, लेकिन जैसा सर्वोच्च न्यायालयों के व्याख्या के निहितार्थ थे कि सामाजिक मान्यताओं का कायाकल्प भी होना चाहिए विराम। तभी कानून महिलाओं को वास्तविकता में बदल पाएगा संपूर्ण विराम।